राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की हमारी कहानी का नाम है अवहेलना। नीरज बिस्तर पर बैठा गोद में लैपटॉप लिए कुछ काम कर रहा था। वहीं से उसने रोमा को आवाज़ लगाकर एक प्याली चाय लाने को कहा। रोमा ने फटाफट चाय बनाई और चाय लेकर उसके पास पहुंच गई। उसने चाय की प्याली वहीं सिरहाने वाली मेज पे रख दी और वापस रसोई तक पहुंची भी नहीं थी, तब तक नीरज की चीखती आवाज़ आई, जाहिल औरत, माँ बाप ने काम करने की कुछ तमीज़ भी सिखाई है कि नहीं? बुरी तरह से जला डाला मुझे और लैपटॉप को भी बर्बाद कर दिया। सहमी हुई रोमा लौट कर वापस आई। उसे देखते ही नीरज ने एक तमाचा उसके गाल पर रसीद कर दिया और दांत पीसते हुए बोला, ये देख क्या किया तूने। चाय ऐसे रखी कि जैसे ही चाय लेने लगा तो चाय गिर गई। कुछ अकल है कि नहीं तुम्हारे अंदर। रोमा समझ गई कि नीरज ने लैपटॉप की तरफ देखते देखते चाय की तरफ हाथ बढ़ाया होगा और चाय हाथ लगकर गिर गई होगी। मगर वो कुछ बोलती तो नीरज और भड़क जाता, इसीलिए रोमा अपमान का घूंट पी के रह गई। सासू माँ भी बड़बड़ाने लगी, ये डायन तो मेरे बेटे के पीछे हाथ धोकर पड़ गई है। पता नहीं चाहती क्या है कलमुही। इसके बाप ने जैसे एक सुखली सी चैन देकर मेरे बेटे को खरीद लिया हो, ऐसी धौंस दिखाती है। ससुर भी अग्नि नेत्रों से उसकी ओर देख के अखबार पटक कर चल दिए। कट के रह गई रोमा, वहां किसे सुनाती अपनी व्यथा। रोमा के विवाह को दो साल हुए थे। नीरज के दादाजी इस शहर के बहुत बड़े उद्योगपति थे और उनका बहुत बड़ा कपड़ों का व्यवसाय था। नीरज के दादाजी ने रोमा को एक विवाह में देखा था तो उसके सौम्य रूप और सुसंस्कारों से प्रभावित हो गए थे और उन्होंने उसी क्षण निश्चय कर लिया था कि रोमा को ही अपने घर की बहू बनाएंगे। जब उन्होंने ये बात घर में कही तो ये रिश्ता किसी को पसंद नहीं आया, क्योंकि रोमा काफी गरीब घर से थी और नीरज के माँ बाप को और नीरज को मोटे दहेज की चाहत थी। पर दादाजी के हठ के आगे किसी की एक न चली और रोमा इस घर की बहू बनकर यहाँ आ गई। विवाह में उसके माता पिता कुछ अधिक नहीं कर पाए, सिर्फ नीरज को उपहार स्वरूप एक सोने की चैन दी थी और बारातियों का स्वागत उन्होंने बहुत अच्छी तरह से किया। लेकिन इसके लिए भी उन्हें अपनी गांव की जमीन भी बेचनी पड़ी थी।
ये सब देख के रोमा बहुत व्यथित हो गई थी, पर उसके माता पिता ने उसे समझा बुझाकर इस विवाह के लिए राजी कर लिया था। उसके माता पिता बस इसी बात से फूले नहीं समा रहे थे कि उनकी बिटिया का विवाह बड़े घर में हो रहा है। विवाह के कुछ दिन बहुत अच्छी तरह से बीते, मगर होनी के आगे किसकी चलती है। विवाह हुए चार महीना ही बीते थे कि एक रात हृदय गति रुक जाने से स्नेहिल दादाजी का निधन हो गया और उसके बाद से ही रोमा के ऊपर व्यंग बाणों और प्रताड़ना का पहाड़ टूट पड़ा। शायद वे लोग यही चाहते थे कि किसी भी प्रकार से रोमा तंग आकर स्वयं ही यहाँ से चली जाए और नीरज का दूसरा विवाह हो जाए। परंतु रोमा अपने माता पिता के सम्मान और उनके दिए गए संस्कारों के कारण सब कुछ चुपचाप सहती जा रही थी और सब कुछ अब तक अपने माँ बाप से छुपा के रखा था। सारी पीड़ा, सारा दर्द अपने में समेट के पी लिया था। आज रोमा का जन्मदिन था। सुबह सुबह उसके माँ और पिताजी ने फोन किया था। पिताजी ने कहा कि वो आज उससे मिलने उसके घर आ रहे हैं। रोमा कांप के रह गई। वो नहीं चाहती थी कि उसके पिता इस घर में आए और अपमानित होकर वापस जाए। उसने पिताजी से कहा, आप व्यर्थ में परेशान ना हो बाबूजी, बात तो हो गई है। परंतु पिताजी नहीं माने और कहा कि मैं आज तुमसे मिलने अवश्य आऊंगा, आज तेरा जन्मदिन जो है। अब रोमा कर भी क्या सकती थी सिवाय उनकी प्रतीक्षा के। शाम होने वाली थी तभी बाहर एक ऑटो आकर रुका और उसमें से उसके पिताजी हंसते मुस्कुराते हुए उतरे। रोमा दौड़कर वहां पहुंची। उसने पिताजी के पैर छुए और उनके सीने से लग गई। रोकते रोकते भी आंसू है झलक ही आए। इस पर पिताजी ने मुस्कुराकर कहा, अरे अब क्यों रो रही है पगली, मैं तो आ गया हूँ तुमसे मिलने। रोमा ने अपनी पीड़ा छुपाते हुए पिताजी से कहा, कुछ नहीं बाबूजी, बहुत दिनों बाद आपको देख रही हूँ ना, तो खुशी के आंसू झलक आए। फिर रोमा ने पिताजी को अंदर बिठाया। पिताजी कुछ फल, मिठाई और घर में सबके लिए कपड़े लेकर आए थे। अपने पिता की आर्थिक स्थिति को समझते हुए रोमा समझ रही थी कि इन उपहारों के लिए उसके पिता को अपने घर के खर्चों में से कितनी कटौती करनी पड़ी होगी। तब जाकर वो ये सब कुछ उन सब के लिए ला पाए होंगे। उसने रुंधे गले से कहा, ये सब क्यों किया बाबूजी? इस पर पिताजी ने मुस्कुराकर उसका गाल थपथपा दिया। पिताजी अकेले बैठे थे और घर में से कोई उठकर उनसे मिलने नहीं आया।
वो उठकर रसोई में गई और सोचा कि पिताजी के लिए कुछ चाय नाश्ता बना ले। तभी सासू माँ ने रसोई में प्रवेश किया और कटाक्ष करते हुए कहा, यहाँ पर कोई खैरात नहीं बट रही है कि हम हर किसी को चाय नाश्ता करवाते रहे। जाओ जाकर बैठो अपने बाप के पास और उसको जल्दी से विदा करो यहाँ से। कुछ नहीं बोल पाई रोमा। उसने चुपचाप पिताजी के लाए फलों में से कुछ फल काटे और तश्तरी में रखकर पिताजी के पास ले गई। पिताजी कुछ बोले तो नहीं, लेकिन शायद उन्होंने ये सब कुछ सुन लिया था। उन्होंने मुस्कुराकर कहा, नहीं बेटी, मैं तो तुम्हारे घर का पानी भी नहीं पीऊंगा। तुम तो ये सब करके बेकार में परेशान हो रही हो। अब मैं भी चलता हूँ। तुम्हारा जन्मदिन था तो तुम्हें देखने की इच्छा हो रही थी और तुम्हारी माँ ने भी कहा था कि तुमसे मिलकर तुम्हारा हाल चाल लेता आऊँ। तभी नीरज भी आ गया। उसने एक नज़र रोमा के पिता पर डाली और फिर उसने अपने कमरे में जाने लगा। उसके इस व्यवहार से रोमा बहुत आहत हो गई, पर फिर भी हृदय पर पत्थर रख के उसने नीरज को आवाज़ देकर कहा, सुनिए, पिताजी आए हैं, देखिए ना, हमारे लिए उपहार भी लेकर आए हैं। बेकार ही इतना परेशान हो गए, आइए इनका आशीर्वाद ले लीजिए, फिर आप कपड़े बदलने कमरे में चले जाइएगा। उसके इतना कहने की देर थी कि नीरज ने निहायत ही बदतमीजी से कहा, अरे उपहार लाए हैं तो कौन सा बड़ा एहसान कर दिया। एक तो वैसे ही इनकी जेब फटी हुई है, इनसे तो कुछ उम्मीद करना ही बेकार है। भगवान जाने कौन से पाप किए थे कि तुम लोगों के कंगाल खानदान से हमारा नाता जुड़ गया। अरे ये जो उपहार लेकर आए हैं ना, या तो इन्हें वापस दे दो या इन्हें नौकरों में बांट दो। ऐसे कपड़े हम नहीं पहनते, जाने चले आते हैं कहाँ कहाँ से मुंह उठाए। इतना सुनते ही रोमा के सब्र का बांध टूट गया। वो गुस्से में कांपती हुई चीख पड़ी, बस कीजिए, बहुत हो चुका। खबरदार, आप सब इन दिनों तक मुझे प्रताड़ित करते रहे और मेरा अपमान करते रहे। मैंने सब सहन कर लिया, पर आज आपने सारी सीमाएं पार कर दी। आपने मेरे बाबूजी का अपमान किया है, इसे मैं कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं आज और इसी समय आपका ये घर छोड़कर अपने पिता के साथ वापस जा रही हूँ। थूकती हूँ आप पर और आपके घर पे। हमसे मिलने या हमसे संपर्क करने की चेष्टा भी मत कीजिएगा। नीरज एक पल को तो उसका ये रौद्र रूप देखकर हतप्रभ रह गया, मगर फिर संभलते हुए चीख कर कहा, हाँ हाँ जा, अपनी मनहूस सूरत लेकर यहाँ से चली जा। मुझे क्या पागल कुत्ते ने काटा है जो तुमसे मिलने की कोशिश करूँगा। आंसू पोंछते हुए रोमा फटाफट अपना सामान बांधने लगी। पिता ने उसे समझाने की बहुत कोशिश की, परंतु रोमा का तो जैसे कुछ और ही रूप हो गया था। वो बिल्कुल अडिग थी। अपना निर्णय सुनाने के पश्चात अब उसका मन शांत हो गया था। उसने शांत स्वर में पिताजी से कहा, बाबूजी, मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, पर अपने पिता का अपमान नहीं। आप मुझे घर ले चलिए। जिस घर में मान न हो वहाँ से संबंध विच्छेद हो जाना ही श्रेयस्कर है। मैं जैसे तैसे ट्यूशन पढ़ाकर अपने आगे की पढ़ाई पूरी करूँगी और आप पे कभी बोझ नहीं बनूंगी। रो पड़े पिताजी। तुमसे किसने कह दिया बिटिया कि तू मेरे ऊपर बोझ है? तेरा घर है, तू जब चाहे आ सकती है और जितने दिन चाहे रह सकती है। भावुक होकर रोमा पिता के सीने से लग गई। दोनों पिता पुत्री घर से निकल गए, पर ना तो किसी ने उनसे बात की और ना ही किसी ने उनको रोकने का कोई प्रयास किया। समय के गर्भ में क्या छुपा है ये कोई नहीं जान सकता। रोमा के उस घर से निकलते ही मानो लक्ष्मी ही रूठ गई। नीरज के पिता को व्यवसाय में बहुत बड़ा घाटा हुआ और ऐसी स्थिति हो गई कि वे दिवालिया हो गए। पूरा परिवार दाने दाने को मोहताज हो गया। ऐसी स्थिति में नीरज से कोई विवाह तो क्या, उसकी तरफ देखता भी नहीं था। काम पाने को अब नीरज दर दर भटकने लगा था, मगर कौशल और अनुभव के अभाव में उसे कहीं भी ढंग का कोई काम नहीं मिल पाया। उधर रोमा ने भी मायके में ट्यूशन लेना शुरू कर दिया और अपनी आगे की पढ़ाई पुनः प्रारंभ कर दी। इस बात को दस साल बीत चुके थे। अब रोमा एक डॉक्टर बन चुकी थी और बहुत ख्याति प्राप्त कर ली थी। उस दिन वो क्लिनिक में अपने केबिन में बैठी थी कि तभी रिसेप्शनिस्ट का फोन आया, मैम कोई नीरज साहब आपसे मिलना चाहते हैं। नीरज का नाम सुनते ही रोमा को ऐसा लगा जैसे सैकड़ों बिच्छुओं का डंक एक साथ उसे लग गया है। मगर उसने फिर स्वयं को संयत किया और शांत स्वर में कहा, उनसे कह दो कि मैडम बिजी है, मैं अभी किसी से नहीं मिल सकती। ये कहकर उसने फोन रख दिया। पाँच मिनट बाद ही रिसेप्शनिस्ट का पुनः फोन आया, मैडम वो किसी भी तरह से नहीं मान रहे और एक बार आपसे मिलने के लिए जिद लगाए बैठे हैं। रोमा वहाँ कोई तमाशा नहीं बनाना चाहती थी, इसीलिए रिसेप्शनिस्ट को बोल दिया, ठीक है, उन्हें अंदर भेज दो। कुछ ही क्षणों बाद नीरज उसके सामने खड़ा था। बिखरे हुए बेतरतीब से बाल, उतरा हुआ चेहरा, मुड़े तुड़े कपड़े, पागलों जैसी हालत हो चुकी थी। रोमा को देखते ही वो हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और कहने लगा, रोमा हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मैंने तुम्हारे साथ बहुत बड़ा अन्याय किया और बहुत ही बुरा व्यवहार किया, पर मुझे क्षमा कर दो रोमा। जो हुआ अब उसे भुला दो। हम फिर से एक नए जीवन की शुरुआत करेंगे। चलो रोमा, मेरे साथ अपने घर चलो। रोमा अपनी कुर्सी पर शांतिपूर्वक बैठी रही। नीरज की बातें सुनकर उसके चेहरे पर एक व्यंग भरी मुस्कुराहट आ गई। फिर उसने नीरज से कहा, कौन है आप? मैं तो आपको नहीं जानती। तिल मिलाकर रह गया नीरज। ये क्या कह रही हो रोमा? मैं तुम्हारा पति नीरज। कुछ भी हो, पर क्या अपने पति से कोई ऐसे बात करता है? रोमा ने शांत किंतु दृढ़ स्वर में उसकी आंखों में आंखें डालकर एक एक शब्द को चबाते हुए कहा, पति? इस शब्द का अर्थ भी समझते हो तुम? और तुमने पति होने का कौन सा फर्ज निभाया? तुमने मेरे साथ जो भी किया उसे तो शायद मैं भुला भी दूं, किंतु मेरे पिता के साथ जो तुमने व्यवहार किया और उनका जो अपमान किया उसे मैं कभी नहीं भुला सकती। मेरे पिता मेरे लिए ईश्वर के समान है और तुमने मेरे ईश्वर की अवहेलना की और उनका अपमान किया। इस बात के लिए मैं तुम्हें कभी क्षमा नहीं कर सकती। मैं अब अपने जीवन में आगे बढ़ चुकी हूँ और मेरे इस नए जीवन में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है मिस्टर नीरज। अब तुम यहाँ से जा सकते हो। मेरा भी घर जाने का समय हो गया है। मेरे माँ बाप मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे। ये कहकर रोमा ने अपना बैग उठाया और कैबिन से निकलकर गाड़ी की ओर बढ़ गई। नीरज किसी हारे हुए जुआरी की तरह बस उसे खड़ा खड़ा देखता ही रह गया। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।